एवरीवन, सो मैं हूं Bhavna Batla from the wheel of fortune 369 से आप सभी की tarot कार्ड रीडर। आज हम चेकआउट करने वाले हैं आपके पार्टनर के इवनिंग थॉट्स और इवनिंग एनर्जीज। लेकिन उससे पहले अगर आप नए हो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आए जब भी मैं कोई न्यू वीडियो पोस्ट करती हूँ। अगर आप चाहते हैं मैं आपके लिए और ऐसी वीडियोस बनाऊं या फिर ये वीडियो आपको ज़रा भी पॉजिटिविटी देती है तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, ठीक है, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत मोटिवेट करता है कि मैं आपके लिए और ऐसी वीडियोस बनाऊं। साथ ही साथ आप मेरा WhatsApp GROUP ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। ये कुछ एनर्जाइज क्रिस्टल्स हैं, अगर आप ये क्रिस्टल्स लेना चाहते हैं जो कि आपके नाम, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपके पर्सन के नाम और डेट ऑफ बर्थ से एनर्जाइज करके सेंड करे जाते हैं, तो अगर आप ये क्रिस्टल्स लेना चाहते हैं तो आप मेरी टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं। और ये जो है ये है रिलेशनशिप हीलिंग Bracelet, ठीक है, जो कि पिंक कलर का है। मे बी वीडियो इफेक्ट से आपको शायद ये वाइट लगता है बिकॉज काफ़ी लोग मुझे कॉल करके यही कहते हैं मैम वाइट क्रिस्टल चाहिए, but it is not white, it is pink crystal, ठीक है, and it is rose quartz, ठीक है, जो कि आपके रिलेशनशिप को हील करता है, आपके रिलेशनशिप की हर तरीके की परेशानियों को रिजॉल्व करने की ताकत इसमें होती है। ओके, चलिए, तो अगर लाइक वन मोर थिंग जो मैं आपको कहना चाहूंगी अबाउट पर्सनल tarot reading, तो पर्सनल tarot reading मैं नहीं लेती हूँ, पर्सनल tarot reading मिस्टर अंकित लेते हैं। तो अगर आप पर्सनल tarot reading बुक करना चाहते हैं तो आप सेम मेरी टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरी टीम में मिस्टर अंकित हैं जो आपके पर्सनल tarot रीडिंग्स लेंगे, ठीक है। सो आगे चलते हैं आज की इस रीडिंग में। अगर आप नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि जब आप इस रीडिंग तक पहुंचेंगे तब ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करेगी। ये एक जनरल timeless COLLECTIVE READING है जो आप सभी के लिए बनाई जा रही है, ओके। और साथ ही साथ ये इस रीडिंग में जितना पार्ट भी आपके साथ रेजोनेट करे ना रखना है, जो पार्ट रेजोनेट नहीं कर रहा है डेफिनेटली आप उसे स्किप कर सकते हो। एज स्पेसिफिक नहीं है, कोई भी एज का पर्सन इसे देख सकता है, कोई भी जेंडर का पर्सन, मेल फीमेल या सेम जेंडर के पर्सन भी इस रीडिंग को देख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि सोल्स का कोई जेंडर नहीं होता है, ओके। और साथ ही साथ जब मैं कार्ड्स को शफल करूँ तो अपने पार्टनर के बारे में सोचिए ताकि रीडिंग एक अच्छे लेवल से आपके साथ रेजोनेट हो, ओके। अपने पार्टनर का ही ध्यान करें और साथ ही साथ डिवाइन से भी प्रे करें कि आज की रीडिंग आपको एक एक्यूरेट और करेक्ट इन्फॉर्मेशन दे। चलिए तो फिर बिना वेट करें अब इस रीडिंग को स्टार्ट करते हैं। So please divine universe, angel, spirit guide, please बताएं मेरे व्यूअर्स को जिस शख्स के बारे में इस समय मेरे व्यूअर्स सोच रहे हैं, जिस शख्स ने उनको नो कॉन्टैक्ट सेपरेशन दिया है, उस शख्स की क्या एनर्जीज हैं, प्लीज डिवाइन। ओके, सो यहाँ पर एक एक का सो वन सेकेंड, लवर्स की एनर्जी यहाँ पर है two of swords, the fool, two of pentacles, okay, six of swords, lover की energy, magician, किंग ऑफ स्वॉर्ड्स, ठीक है, पेज ऑफ पेंटिकल और साथ ही साथ यहाँ पर है क्वीन ऑफ वैंड की एनर्जी, ठीक है। सो मे बी जिस शख्स के साथ आप डील कर रहे हो उनके zodiac signs Gemini, Libra, Aquarius, Taurus, Virgo, Capricorn, ठीक है, या फिर एरीज, लियो एंड सजिटेरियस होने के बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग चांसेस मुझे यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। आगे अगर इस रीडिंग को स्टार्ट करें ना तो सबसे पहले मैं आपकी एनर्जी के बारे में बात करना चाहूंगी, जो यहाँ पर मुझे ऐसे दिख रहा है टू ऑफ स्वॉर्ड की एनर्जी, मून की एनर्जी, ठीक है। टू, टू नंबर, टू नंबर किससे कनेक्टेड होता है? टू नंबर होता है मून से कनेक्टेड। आपके रिलेशनशिप एकदम मून की तरह चल रहा है। मे बी ज्यादातर लोग आज जो इस रीडिंग को देख रहे हो ना वो एक ऑन एंड ऑफ सिचुएशन में हो। Why on and off situation? Moon जैसे घटता और बढ़ता है ना, वही आपकी सिचुएशन बन चुकी है आपके रिलेशनशिप में। कभी आपकी बहुत बात होती है अपने पर्सन से, कभी बिल्कुल भी बात नहीं होती है। तो इस तरीके की एक एनर्जी मुझे यहाँ पर देखने को मिल रही है। मे बी ये पॉसिबल है कि आप लोग एक ऑन एंड ऑफ सिचुएशन में ज़्यादातर लोग यहाँ पर हैं, ठीक है। आपका कनेक्शन जो है ना कहीं ना कहीं it is definitely a divine connection, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर मुझे ऐसी एनर्जी देखने को मिल रही है जहां पर इट्स ऑल लाइक, अगर मैं आपकी एनर्जी की यहाँ पर बात करूँ ना तो you are in an energy जहां पर पास्ट की मेमोरीज आपको बहुत ज्यादा याद आ रही हैं, आप बार बार पास्ट की मेमोरीज को आप रिकलेक्ट कर रहे हो। ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पर देखने को मिल रही है जहां पर आप ना पास्ट में जो कुछ भी हुआ है, जो भी अच्छी यादें रही हैं या जो भी आपके पार्टनर ने गलतियां करी हैं, उस एनर्जी को कहीं ना कहीं आप बहुत ज्यादा आपके दिमाग में आ रही हैं वो चीजें, ठीक है। तो मे बी पास्ट मेमोरीज को बहुत ज्यादा रिकलेक्ट कर रहे हो, ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पर देखने को मिल रही है। इस समय आपके दिल में कहीं ना कहीं एक फियर ऑफ लॉस है, ठीक है, जहां पर मुझे दिख रहा है कि आप ऐसा सोचते हुए दिख रहे हो कि ये पार्ट, कहीं ये रिलेशनशिप खत्म तो नहीं हो जाएगा या कहीं ये रिलेशनशिप आपके हाथों से चला तो नहीं जाएगा, ठीक है। तो एक फियर ऑफ लॉस भी मुझे आपके अंदर दिख रहा है। साथ ही साथ यहाँ पर आपने अपने आसपास बहुत बाउंड्रीज क्रिएट कर ली, अपने आप को बिल्कुल अकेला कर लिया है इस टाइम पीरियड के अंदर, राइट। आप ऐसी एनर्जी, आप बहुत स्ट्रांग पर्सनालिटी हो, ब्यूटीफुल पर्सनालिटी हो, नो डाउट, बट आपने काफी हद तक ना अपने आसपास दीवारें खड़ी कर ली हैं, बहुत ज्यादा आप अपने आप को लाइक, अ, प्रोटेक्ट कर रहे हो, ठीक है। You are in an energy जहां पर आपको किसी से भी बात करना पसंद नहीं है, किसी से भी मिलना पसंद नहीं है, आपके पास कॉल भी आता है ना किसी का भी, यू आर नॉट इंटरेस्टेड कि आप उस कॉल को पिक भी करो। आपने अपने, अपने आप को आपने अकेला कर लिया है। एक उस तरीके की एनर्जी मुझे यहाँ पर देखने को मिल रही है आपके अंदर। Second is the energy of the fool, यानी काफी हद तक आप बहुत एक बचपने वाली एनर्जी, मे बी आप जिस शख्स के साथ डील कर रहे हो वो पर्सन हो सकता है कि इमेच्योर है या फिर आपसे एज में छोटा है, ठीक है। जिस पर्सन के साथ आप डील कर रहे हो ना उस पर्सन के लिए आपकी एनर्जीज की अगर बात करी जाए तो आप बहुत ज्यादा डेस्परेट हो, राइट आप डेस्परेट हो जानने के लिए कि आगे क्या होगा, ठीक है, या कब चीज़ें जाकर बेटर होंगी। तो उस तरीके की एनर्जी भी मुझे यहाँ पर देखने को मिल रही है। मे बी यहाँ पर जो है टू ऑफ लाइक देखो टू टू नंबर की एनर्जीज है। मे बी आप इट इज़ दैट एनर्जी जहाँ पर आपको कुछ साइंस भी अगर दिख रहे हैं लाइक टू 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 जैसे नंबर्स अगर आपको दिख रहे हैं, या फिर six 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 one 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 जैसे नंबर्स अगर आपको बार बार नजर आ रहे हैं, this is a strong sign कि डिवाइन आपके साथ है, ठीक है। अगर ऐसे कुछ नंबर्स भी, कुछ एंजल नंबर्स आपको नजर आ रहे हैं, it is a good sign. लेकिन ये जो एंजल नंबर्स आपको दिखते हैं या फिर अगर आपको कुछ सपने नजर आ रहे हैं, ठीक है, तो उन सपनों को देखकर, उन एंजल नंबर्स को देखकर आप बहुत ज़्यादा रेस्टलेस हो जाते हो, ठीक है, आप बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हो, कंफ्यूज हो जाते हो, ठीक है, आपको समझ नहीं आता यार मैं मूव ऑन करूं या वाकई स्टे करूं इस रिलेशनशिप में। तो you are in that energy जहां पर आप बहुत रेस्टलेस भी फील कर रहे हो, कंफ्यूज फील कर रहे हो। मे बी काफ़ी लंबे समय से आपने अपने पार्टनर को ना ही देखा है ना ही सुना है, तो you are in that energy जहां पर आपको ऐसा महसूस होता है कि यार कब मेरी उससे बात होगी, कब मैं उससे वापस बात कर पाऊंगी, कब चीज़ें वापस पहले जैसी होंगी या फिर पहले से भी बेहतर होंगी, ठीक है। और तो ये सवाल कहीं ना कहीं आपके दिलो दिमाग में बार बार घूमते हैं, तो वो एनर्जी मुझे यहाँ पर आपकी देखने को मिल रही है। There is an energy of the lover, यानी ये काफी हद तक जो आपके पार्टनर के साथ आपका एक spiritual connection, okay, you are in a spiritual journey, एक स्पिरिचुअल कनेक्शन है। मे बी आप स्पिरिचुअली बहुत ज्यादा कनेक्टेड हो, ठीक है, और आपकी स्पिरिट्स तो यानी आपकी सोल्स तो काफ़ी मतलब ऐसी एनर्जी मुझे दिख रही है जहां पर आपकी सोल्स तो कनेक्टेड हैं, लेकिन इस बर्थ में एक फिजिकली आप कनेक्ट होने में आपको काफ़ी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ रहा है, ठीक है। You both are in a soulmate journey में भी आप हो सकते हो और आपको ये चीज़ मालूम होगी, ठीक है, कि आप सोलमेट या फिर किसी ट्विन फ्लेम जर्नी में आप हो या नहीं हो, ठीक है। तो मे बी हो सकता है कि आप किसी जर्नी में हो, ओके, एंड आपको इस बर्थ में यहाँ पर मिलने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ रहा है, वो एनर्जी भी मुझे यहाँ पर देखने को मिल रही है। <clears throat> इस रिलेशनशिप में आपने काफ़ी पेन देखा है, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा पेन कहीं ना कहीं आपने इस रिलेशनशिप में देखा है, ठीक है। मे बी आपके लिए शायद ये रिलेशनशिप काफ़ी टॉक्सिक भी रहा है, और जो ये ट्विन फ्लेम्स या फिर ये सोलमेट कनेक्शंस होते हैं, मैं इवन ये कहूँगी कि जब ट्रू लव आपको मिलना हो ना, या प्यार आपके मिलना हो, ठीक है, सच्चा प्यार आसानी से नहीं मिलता है। जब सच्चा प्यार मिलने का समय आता है ना, तो काफ़ी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है, काफ़ी ऑब्स्टैकल्स, काफ़ी हर्डल्स का सामना आपको करना पड़ता है, गेटिंग ना। सो वो एनर्जीज यहाँ पर मुझे है, तो फिर प्रॉब्लम से घबराना क्या, जब अब you are in love with that person, तो फिर प्रॉब्लम से क्यों घबराना, राइट। जो कुछ भी इस समय आपकी लाइफ में हो रहा है ना, this is just a part of journey. तो आगे जैसे कंटिन्यू करते हैं, मजिशियन और किंग ऑफ स्वॉर्ड की एनर्जी है। मुझे यहाँ पर दिख रहा है आपका साइड काफी इमोशनल है, ठीक है, you are in an emotional side और आपके पार्टनर काफी लॉजिकल है, ठीक है, ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पर देखने को मिल रही है। एंड uh, आप काफी ग्रो कर रहे हो, ठीक है, you are in an energy जहां पर आप अपने माइंड uh, पे बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हो। Maybe it is that energy कि अपने आप को और ज़्यादा रिलैक्स करने के लिए आप जैसे मेडिटेशन कर रहे हो, अपने आप को पीस में लेकर आने के लिए मेडिटेशन कर रहे हो, तो ऐसी एनर्जीज भी मुझे यहाँ पर देखने को मिल रही है, ठीक है। आप ना मुझे यहाँ पर आप बेसिकली स्टक नजर आ रहे हो अभी तक जो मुझे एनर्जीज दिख रही हैं, ठीक है, जहां पर वो सिचुएशन में आपको कि ना आप यहाँ के रहे ना वहां के, वो वाली सिचुएशन में आप फंसे हुए से दिख रहे हो। लेकिन डेफिनेटली मैं आपको ये बता दूं कि आपको ना पेशेंस रखना पड़ेगा, ठीक है। You need to have that patience. अगर आपको इस रिलेशनशिप को सही करना है और बेटर करना है ना, तो पेशेंस तो रखना पड़ेगा, क्योंकि मुझे साफ साफ यहाँ दिख रहा है that you are spiritually connected to each other. चलिए, ये तो आपकी एनर्जीज की बात हुई, आपके पार्टनर की एनर्जीज भी चेक करते हैं, ठीक है। So <clears throat> so please divine universe, angel, spirit guide, please बताएं जिस शख्स के बारे में समय मेरे व्यूअर्स सोच रहे हैं, जिस शख्स ने उनको नो कॉन्टैक्ट सेपरेशन दिया है, उस शख्स की क्या एनर्जीज हैं, ठीक है। Oops, there's so many cards. Oops. इन्हीं कार्ड्स को लेते हैं, ठीक है। चलो, सबसे पहले तो यहाँ पर आ गया स्किज़ोफ्रेनिया। मैंने कहा ना it is that same energy, ना यहाँ के रहे ना वहां के, वो एनर्जी मुझे आपके अंदर देखने को मिल रही है। Second is the success, third we have is a stress, okay, same energies, ठीक है। चलो, यहाँ पर है sorrow, experiencing awareness, okay, letting go and we are the world, ठीक है। सो ये एनर्जीज हमें यहाँ पर देखने को मिली हैं। तो जैसे कि आपके पार्टनर की एनर्जीज है ना, I can feel a same energies, यानी जैसा आप फील कर रहे हो ना आपके पार्टनर के अभी कहीं ना कहीं वैसी ही एनर्जीज हैं। लेकिन यहाँ पर मुझे ज्यादातर देखो स्टक्ड वो भी हैं, लेकिन मेनली अगर मुझे उनकी एनर्जी ऐसी देखने को मिल रही है जहां पर वो ना एक डिनायल की सिचुएशन में है। Now what is this denial situation? Now this denial situation यानी वो ना उन चीजों पर ज्यादा यकीन करके बैठे हो जो उन्हें दिख रही है। गेटिंग my point? जो उन्हें दिख रही है, जो उन्हें फील हो रहा है उस पर उनका फोकस है ही नहीं, ठीक है, उस चीज पर उनका फोकस है ही नहीं जो उन्हें फील हो रहा है, यानी आपका प्यार जो उन्हें फील होता है, ठीक है, उस प्यार पर उनका फोकस नहीं है। इस समय जो चीजें उनके सामने हैं या जो लोग उन्हें कह रहे हैं, अगर वो किसी के इन्फ्लुएंस में भी हैं, ठीक है, तो उन चीजों पर उनका ज्यादा फोकस है, इसीलिए वो आपके प्यार को डिनाई कर रहे हैं, इसीलिए वो आपको अवॉइड कर रहे हैं, ठीक है, इसीलिए वो आपको मैसेज नहीं कर रहे हैं, आपको कॉल नहीं कर रहे हैं या फिर आपसे बात नहीं कर रहे हैं। उनको कहीं ना कहीं ना ऐसा फील हो रहा है कि इट is like कि देखो आपसे जब वो बात करते हैं ना, ठीक है, तो फाइट्स, आर्ग्यूमेंट्स होती हैं, ठीक है। And it is that energy जहां पर ना वो इस तरीके की किसी भी झंझट में पड़ना नहीं चाहते हैं, ठीक है। तो वो बेसिकली उन्होंने क्या चूज करा है, उन्होंने डिनायल चूज करा है, अपनी ही फीलिंग्स को डिनाई कर रहे हैं। जो उन्हें प्यार है आपसे, उस प्यार को वो डिनाई करते हुए मुझे यहाँ पर नजर आ रहे हैं। और यही मुझे यहाँ पर स्पेसिफिक रीजन दिख रहा है उनके स्ट्रेस का। लेकिन ये डिनायल उन्हें भी खुश नहीं रख रहा है, ठीक है। ये डिनायल से वो भी हैप्पी नहीं है, सुकून में नहीं है, उनका भी सुकून छिन चुका है, उनका भी पीस छिन चुका है। ऐसी एनर्जी कहीं ना कहीं मुझे आपके पार्टनर की यहाँ पर देखने को मिल रही है। Now next is the period of awakening and yes of course awareness, awareness and experiencing. Maybe it is the time period जहां पर वो अवेकनिंग हो रही है, उनकी हीलिंग हो रही है, ठीक है। It is also the energy जहां पर मे बी आपके पार्टनर किसी तरीके के कार्मिक रिलेशनशिप में भी हैं, ठीक है। अब ये कार्मिक रिलेशनशिप जो है मे बी उनके पेरेंट्स हो सकते हैं, या फिर उनकी वाइफ हो सकती है, ठीक है, या फिर उनका कोई फ्रेंड हो सकता है, ठीक है, जो आपके रिलेशनशिप से खुश नहीं है और एक तरीके से वो एक कार्मिक फेज से भी गुजर रहे हैं। एक्सपीरियंसिंग का टाइम पीरियड कहीं ना कहीं उनका चल रहा है। It is a time period of experiencing, time period of awakening, time period of healing, ठीक है। वो कहीं ना कहीं उनके लाइफ में भी चलता हुआ सा मुझे नजर आ रहा है। और ये जो it is in that energy जहां पर अगर ये कोई कार्मिक पर्सन उनकी लाइफ में है तो वो उनको बहुत ज्यादा कंट्रोल कर रहे हैं, ठीक है। और उनके साथ वो ऐसे जुड़े हुए हैं कि उनको ऐसा भी लगता है कि अगर वो आपकी तरफ आए, आपकी तरफ अगर वो बढ़े तो शायद वो सही कदम नहीं होगा, ठीक है। वो दुनिया की नज़र में शायद सही नहीं होगा, या फिर वो सोसाइटी की नज़र में शायद वो चीज़ें सही नहीं होगी। ऐसी एनर्जी मुझे आपके पार्टनर की देखने को मिल रही है, ठीक है। जहां पर ना वो दुनिया की, सोसाइटी की वो ज़्यादा सोच रहे हैं, वो ये ज़्यादा सोच रहे हैं कि दूसरों की नज़र में ये कदम सही होगा या नहीं होगा। गॉट माय पॉइंट, ठीक है। सो एक्सपीरियंसिंग और अवेयरनेस की एनर्जी भी है। देखो अब यहाँ पर क्या है, चलिए सक्सेस की एनर्जी पे बाद में आता है, लेकिन लेटिंग गो और वी आर द वर्ल्ड की एनर्जी भी है, यानी they are totally incomplete without you. Getting my point, यानी कहीं ना कहीं वो जो है आपके बिना बहुत ज्यादा इनकम्प्लीट, अधूरा वो भी फील करते हैं, ठीक है। And it is that energy जहां पर ना अब वो लेट गो करना चाहते हैं, ठीक है। They wanted to let go उन सब चीजों को जो आप लोगों को अलग कर रही है, आप दोनों को अलग कर रही है, ठीक है। मे बी जिस भी पर्सन से वो डील कर रहे हैं ना, जो भी उनका कार्मिक पर्सन है, they are totally a narcissist, ठीक है, जो कि बिल्कुल भी हैप्पी नहीं है, बहुत कंप्लेनिंग पर्सन, उन्हें नार्सिस्ट कहा जाता है, जो बहुत ज्यादा कंप्लेन करते हैं, जो हमेशा नेगेटिव ही बोलते हैं या नेगेटिव सोचते हैं, ठीक है, जिनकी नज़रें खराब होती हैं, ठीक है, जो नज़र लगाने वाले लोग होते हैं, या फिर वो जो बहुत जल्दी दूसरों को हैप्पी देखकर दुखी हो जाते हैं, ठीक है, दे आर द नार्सिस्ट। और मे बी जिस शख्स के साथ वो इस समय कार्मिक रिलेशनशिप में है, They are maybe a narcissist person, ठीक है। एंड uh, कहीं ना कहीं आपके पार्टनर उनको भी लेट गो करना चाहते हैं, उन चीज़ों को लेट गो करना चाहते हैं, ठीक है, जो are not beneficial for you and for them, जो आपके लिए और उनके लिए बेनिफिशियल नहीं है। आई एम सॉरी कि मैं काफ़ी इंग्लिश कई बार बोल देती हूँ, बट आई ट्राई कि मैं उसे हिंदी में भी बोलूँ, और मुझे पता है this is video purely in Hindi, ठीक है। So letting go and we are the world की एनर्जी है। We are the world is a sign जहां पर आप दोनों एक हो, ठीक है। डिवाइन ना आपको एक करने में जुटा पड़ा है। यहाँ पर एनर्जी आप देखोगे ना, डिवाइन खुद चाहता है कि आप एक हो जाओ, डिवाइन आपको अलग नहीं करना चाहता, डिवाइन खुद चाहता है, ठीक है। और आप एक कब होगी? जब आप दोनों की एनर्जी एक जैसी होगी। यानी अगर आप भी एक्सेप्टेंस की एनर्जी में होगी, आपके पार्टनर भी एक एक्सेप्टेंस की एनर्जी में होंगे, ठीक है। आप भी रिसीविंग की एनर्जी में होगे, आपके पार्टनर भी रिसीविंग की एनर्जी में होंगे। उस समय कहीं ना कहीं आप दोनों जो हो एक हो पाओगे। जब तक आप तो रिसीविंग एनर्जी में हो और आपके पार्टनर डिनायल एनर्जी में है, जो कि हमें नजर आ रहा है, तो तब तक आप एक होने के चांसेस नहीं है ना। जब तक आप दोनों ही रिसीविंग एनर्जी में नहीं आ जाते हो तब तक आप टुगेदर नहीं आ पाओगे। गेटिंग माय पॉइंट? और यहाँ पर मुझे आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक, कई लोगों के लिए मुझे टाइम पीरियड यहाँ पर टेन डेज का दिख रहा है और कई लोगों के अक्टूबर का टाइम पीरियड तक दिख रहा है, ठीक है, कि मे बी अक्टूबर में आपको शायद तक वेट करना पड़े, ठीक है। That is the energy I am seeing है। Now success, definitely जो आप देखना चाहते हो कि चीज़ें बेहतर होंगी, चीज़ें और ज़्यादा इंप्रूव होंगी, तो वो definitely there is a strong chances and success उस चीज़ को सिंबलाइज कर रहा है। ब्यूटीफुल ना? I think such an amazing reading. अब कुछ मैसेजेस देखते हैं <clears throat> तो फिर we can get to know. So please divine universe, angel, spirit guides, please बताएं मेरे व्यूअर्स को जिस शख्स के बारे में समय मेरे व्यूअर्स सोच रहे हैं उस शख्स के लिए क्या मैसेज है। Two and this is the three. So the first one we have is in my dreams I always see you. मैंने कहा ना वो ना ड्रीम्स में बहुत ज़्यादा आपको देखते हैं, बहुत ज़्यादा सोचते हैं आपको। That is their energy. I love to tickle your feet. उन्हें बहुत पसंद है आपको आपके पैर पे गुदगुदी करना या फिर आपको छेड़ना, ठीक है। वो मैंने कहा ना पुरानी मेमोरीज, ठीक है, अच्छी मेमोरीज, वो कहीं ना कहीं मुझे यहाँ पर देखने को मिल रही है। Beautiful. You find my weird habit adorable. आप मेरी वियर्ड हैबिट जो है, ठीक है, बेकार हैबिट है, वो भी आपको क्यूट लगती है, right? That is the energy I am seeing here. Beautiful. So ये कुछ उनके थॉट्स हैं, कुछ उनकी एनर्जीज हैं। अगर आपके साथ भी रेजोनेट करी हैं तो लाइक, कमेंट, फॉलो, शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलना है। Thank you so much, bye bye and take care.